जय हिंद, welcome back to Vijaypath education Palampur. आप सभी का आज की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। आज पूरे हिमाचल में नवोदय का एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया गया नवोदय विद्यालय समिति द्वारा, एनवीएस हम जिसको जानते हैं। तो पूरे हिमाचल में ये एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाता है, जिसका टोटल 80 मार्क्स का जो है वो पेपर कंडक्ट करवाया जाता है, जिसमें तीन सेक्शंस हमारे मेन इंपॉर्टेंट रहते हैं, रीजनिंग, मैथ और लास्ट जो है वो हिंदी या इंग्लिश में से आपको चॉइस रहती है बच्चों के लेवल के अकॉर्डिंग। तो अभी हम जो है वो फर्स्टली मेंटल एबिलिटी टेस्ट यानी कि रीजनिंग जो है उसको हम सॉल्व करेंगे। डायरेक्ट बेसिकली नवोदय के एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ जो है वो माइंड एबिलिटी ही पूछी जाती है, क्योंकि पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे बच्चों को बतानी होती है। तो देखिए जो पहला क्वेश्चन है, आप आंसर की चेक करते जाइए हमारे साथ साथ। देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन था इसमें आपको बताना था three figures are similar and one figures is different, यानी कि आपको ओड वन आउट निकालना है। जब चार पिक्चर्स दी हैं, चार में से तीन की शेप लगभग एक जैसी होगी या एक ही पैटर्न उसमें चलेगा, लेकिन एक पिक्चर जो होगी वो थोड़ी सी अलग होगी। तो फर्स्ट का जो ऑप्शन नंबर डी है ये बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए में यहाँ से इस सर्कल से दो लाइनें खींची गई है सेंटर तक, यहाँ पे भी दो लाइनें सेंटर तक, यहाँ पर भी दो लाइनें सेंटर तक, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल उस सर्कल के दूसरे एंड तक टच करवा दिया गया है, तो इसलिए ऑप्शन डी अलग रहेगा। जो सेकंड क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, इसका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल एक्यूरेट है, क्योंकि यहाँ पे तीन लाइनें वर्टिकल में है, तीन हॉरिजॉन्टल में, यहाँ पे दो वर्टिकल में, दो हॉरिजॉन्टल में, यहाँ चार वर्टिकल में और चार हॉरिजॉन्टल में, लेकिन यहाँ पे तीन वर्टिकल में है, दो हॉरिजॉन्टल में है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पे अलग रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है, विद सॉल्यूशन मैं आपको यहाँ पे कराऊंगा। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन नंबर डी। एरो से आप इसको जो है वो पहचान सकते हैं कि एरो किस डायरेक्शन में जो है वो आपका लगेगा, उस तरीके से आप इस क्वेश्चन को जो है वो चेक कर सकते हैं। देखिए जिस डायरेक्शन में एरो है उसके अपोजिट साइड ये डॉट है, एरो यहाँ पे, एरो यहाँ पे है, डॉट यहाँ पे है, एरो के अपोजिट डॉट है, लेकिन यहाँ पे एरो और डॉट दोनों ही साथ साथ में है, इसलिए ऑप्शन डी जो है वो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। जो फोर्थ क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ जो है इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। देखने से ही पता चल जा रहा था अंदर टोटल जो है वो चार बॉक्स दिए गए थे, यहाँ पर भी चार बॉक्स, यहाँ पर भी चार बॉक्स, साइज भले ही अलग हो लेकिन यहाँ पे जो है वो चार बॉक्स से ज्यादा दिए गए थे। आप काउंट कर सकते हैं एक दो तीन चार, टोटल आठ बॉक्स दिए थे, इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है वो अलग रहेगा। नेक्स्ट पार्ट टू था, जिसमें आपको सेम पिक्चर जो थी वो रिप्रेजेंट करनी थी। इसमें दिया गया था five to eight question figure is given from left side and four answer figure, mark A B C D the right side, select the answer which is exactly the same as question figure. Question number five में ये फिगर दी गई है, यही फिगर सेम टू सेम आपको option A B C D में चेक करनी थी। तो कैसे चेक कर सकते हैं आप, देखिए एरो इस डायरेक्शन में लगा है और नीचे यहाँ पे एक छोटा सा ट्राइंगल जैसा लगा है, तो एरो यहाँ पे तो इस डायरेक्शन में है, ये तो सी और बी तो होगा नहीं, इस डायरेक्शन में भी है। अब नीचे एरो नहीं है, नीचे एक ट्राइंगल जैसा सिंबल है, तो ऑप्शन डी में वो रहेगा, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। इस तरीके से आपको चेक करना था। बिल्कुल बेसिक सी रीजनिंग जो है वो पूछी जाती है, लेकिन बच्चों के लेवल के लिए ये भी काफ़ी हाई लेवल जो है वो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि एक सिक्स क्लास के पेपर के लिए जो है वो बच्चे का कितना लेवल जो है वो होता है, तो उसी तरीके से नवोदय जो है वो हर बार क्वेश्चन जो है वो पूछता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर डी रहेगा। यहाँ पे ये सेम पिक्चर जो है वो ऑप्शन नंबर डी में जो है वो बन रही है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, तो सेवन्थ में सेम टू सेम इसी तरीके से पिक्चर जो है एरो से आप पहचान सकते हैं, इस तरीके का फोर बना है, तो यहाँ पर तो फोर है नहीं, ये बना है फोर एक, ठीक है। यहाँ पे दोनों नीचे की तरफ एरो लगाए गए हैं, यहाँ पे एक नीचे एक ऊपर है, लेकिन नीचे वाली शेप अलग है। ऑप्शन बी जो है वही मैच कर रहा है, इसलिए वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्थ का यहाँ पे राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे चेक करते जाइए किस तरीके से आपका राइट आंसर रहना है। बिल्कुल ऑप्शन बी जो है वही मैचिंग कर रहा है, ये देखने से ही पता चल जा रहा है ये अंदर से साइड जो है वो बंद है, तो यहाँ पे तो इस तरीके से होता तब ये होना था, ये बंद है, ये यहाँ से दो लाइनें लगाई नहीं है, यहाँ से भी दो लाइनें नहीं लगाई गई, तो ऑप्शन बी डायरेक्ट ही पता चल रहा था, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पार्ट थ्री में आपसे पूछा गया था जो क्वेश्चन नाइन से ट्वेल्व हैं, वहां पे right hand left hand side में एक पिक्चर दी गई है और आपको बताना था विदाउट चेंजिंग द डायरेक्शन, आपको यहाँ पे ये जो मिसिंग पार्ट है इसको फिट करना है, डायरेक्शन चेंज नहीं करनी है, आपको फिट करना है। जैसे कि यहाँ पे ये कुछ इस तरीके के चार डब्बे बनाए गए, यहाँ पे डिजाइन है, यहाँ पे डिजाइन, यहाँ पे डिजाइन, तो सेम यहीं पे आपका नया डिजाइन जो है वो यहाँ पे भरना है इन चारों ऑप्शंस में से। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का जो राइट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन नंबर बी। आप चेक कर सकते हैं बीच में जो ये वाला डॉट है ये कैसा है, डार्क है, तो यहाँ पे डार्क है और यहाँ पर भी डार्क है, लेकिन डायरेक्शन जो है वो कुछ इस तरीके से होनी चाहिए। यहाँ पे हल्की सी पिक्चर सॉरी मिरर इमेज जो है वो दी है, तो डायरेक्शन इसमें होनी चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। यहाँ पे डायरेक्शन इस तरीके से दे दी गई है, हमें डायरेक्शन इस तरीके से चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा टेंथ का वो है ऑप्शन नंबर सी। पिक्चर दी दी गई थी, यहाँ से इस तरीके से ये बनना था, यानी कि इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। देखिए कौन सी लाइनें जो है वो यहाँ पे मैच कर रही हैं। ये तो बिल्कुल अपोजिट बना दिया इन्होंने इस तरीके से, ये इस तरीके से बना दिया, ये बनाया है कुछ इस तरीके से। तो ऑप्शन सी जो है वही इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है। क्वेश्चन इलेवेंथ का जो राइट आंसर रहेगा वो है आपका option number D. Option D रहेगा यहाँ पे, क्योंकि इस तरफ जो है वो ये लाइन जो है वो आपकी बढ़ाई गई है, तो इसका मतलब दूसरी तरफ भी ये लाइन जो है वो बढ़ाई ही जाएगी। इस तरीके से लाइन जो है वो आपकी आनी है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर रहेगा option number A. Option number A जो है ये इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट पार्ट नंबर फोर है। पार्ट थर्टीन से सिक्सटीन क्वेश्चन में आपको यहाँ पे फिर से एक ब्लैंक इमेज को जो है वो फिल करना है, और आपको बताया था the question figures are in a series, series की फॉर्म में ये कुछ दी गई है, तो उसी तरीके से आपको जो था ये इसकी वैल्यू को भरना था। सीरीज का मतलब क्या होता है कि पहले डायरेक्शन कुछ और होगी, जैसे कि यहाँ पे एक लिखा है, ठीक है, इन चार डब्बों में, दूसरा डब्बा जो होगा उसमें एक यहाँ पे लिखा जाएगा, तीसरा डब्बा जो होगा उसमें एक यहाँ पे लिखा जाएगा, तो चौथा जो डब्बा आएगा उसमें आपका जो एक है वो यहाँ पे लिखा जाएगा, क्योंकि हर बार क्या कर रहा है, पोजीशन चेंज कर रहा है, एक प्रॉपर पैटर्न जो है वो यहाँ पे बन रहा है। तो कुछ उस तरीके से जो थी वो आपको क्या बनानी थी, यहाँ पे इमेज बतानी थी, उसी तरीके से आपको आंसर बताना था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर रहेगा वो है option number B. Option B क्यों रहेगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये चीज खाली है, उसके बाद यहाँ पे खाली कर दिया, फिर नीचे खाली कर दी, पहले लेफ्ट फिर राइट, ठीक है, फिर नीचे आ गए, नीचे वाला राइट, अब नीचे वाला लेफ्ट खाली आना चाहिए, तो नीचे वाला लेफ्ट एक ये है और एक ये है, तो ऑप्शन बी सी दोनों हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी और चेक करना है, चेक क्या करना है कि ये जो आपकी इमेज बनी कुछ इस तरीके से बनाई गई है हर किसी केस में, इस तरीके से, इस तरीके से। तो ये वाला ऑप्शन जो सी है इसमें तो एक डमरू बना दिया, ये तो दोनों तरफ से बंद कर दिया है। अब ये जो है यहाँ पे खुली इमेज बनाएगी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है उसमें कुछ एरो आपके पास जो है वो दिए गए हैं। पहले एरो नीचे है, ठीक है, देखिए नीचे है, फिर आपका एरो यहाँ पे चला गया ये, फिर आपका एरो इस डायरेक्शन में चला गया यहाँ पे, ठीक है। पहले एरो यहाँ पे था, फिर दूसरी पोजीशन पे यहाँ पे, तीसरी में यहाँ पे, तो चौथी में एरो इस पोजीशन में आएगा, नीचे वाली पोजीशन में। तो जो क्वेश्चन नंबर 14 है, 14 का ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही रहेगा। आप एरो को देखिए, पहले एरो यहाँ पे था नीचे, फिर एरो जो है आपको इस पोजीशन में गया, फिर एरो आपका इस पोजीशन में आया, अब एरो कहाँ आएगा, नीचे आएगा, तो नीचे कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए में है। क्वेश्चन नंबर जो 15 है उसको आप देखिए, एरो आपको बताने, पहले सिंगल एरो राइट साइड बताया है, फिर डबल एरो बता दिया, पहले राइट फिर लेफ्ट, फिर जब तीन एरो बताए तो राइट लेफ्ट राइट, अब चार एरो हो जाएंगे, ठीक है। तो कहाँ आएगा, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट, ये पैटर्न एक बन रहा है, ठीक है। आप तीन पैटर्न को देख सकते हैं, पहले राइट था, फिर राइट लेफ्ट, फिर राइट लेफ्ट राइट, तो अब क्या आएगा, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट, तो कौन सा रहेगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट ये भी सही है, उसके बाद राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट ये भी सही है, ठीक है, ये तो दोनों गलत हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए ये जो नीचे वाली लाइन है इसको नीचे हल्का सा झुकाया गया, लेकिन ऑप्शन ए में झुकाया नहीं गया है, इसलिए ऑप्शन बी जो है वही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो 16 है इसमें आपको एरो बताए गए हैं, एक लाइन खींची गई है और एरो लगाए गए हैं, इसमें कुछ इस तरीके का एक एरो है, फिर उसके बाद दो एरो हैं, उसके बाद तीन एरो हैं, अब कितने हो जाएंगे, चार एरो। अब लाइन होनी चाहिए, ठीक है, ये आपकी इमेज बनेगी। तो ऑप्शन नंबर जो क्वेश्चन 13 है उसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो पार्ट फिफ्थ था जिसमें 17 से 20 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया गया था, आपको इमेज जो थी वो फिल करनी थी। ये भी आपका एक तरीके का एक रिलेशनशिप शो करता है, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो रिलेशनशिप जो है वो आपका इन दोनों में कोई रिलेशन है, उसी तरीके से आपको इन दोनों में एक रिलेशन जो था वो बताना था। हाँ, आपको बताया था first two question figure similar the relation exist between third and fourth. हाँ, जो फर्स्ट और सेकंड में रिलेशन है वही थर्ड एंड फोर्थ में जो है वो लगना चाहिए। देखिए यहाँ पे लाइनें बताई गई हैं, लाइनों से क्या बना दिया, बॉक्स बना दिया। यहाँ पे पहले ही बॉक्स बनाया गया, इसका मतलब यहाँ पर भी क्या होगा, बॉक्स तो होगा ही होगा, ठीक है। लेकिन डायरेक्शन आप क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। इसका मतलब जो क्वेश्चन नंबर 17 है उसका ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। लाइनें तो रखनी रखनी है आपने, ये देखिए ऊपर दो लाइनें, एक ऊपर एक नीचे, इस तरफ ऐसे दो लाइनें, इसका मतलब अब लाइनें ऐसे भी आ सकती हैं और आपकी लाइनें ऐसे भी आ सकती हैं, लेकिन लाइनें आएंगी ही आएंगी। तो लाइनें कहाँ है, ऑप्शन सी में है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 है, एक सिंबल जैसा जो है वो कुछ बनाया गया है। देखिए पहले में डायरेक्शन जो है वो इसमें है, दूसरी फिगर में उसके बिल्कुल रिवर्स है। अब डायरेक्शन इस ऐसे है तो इसके अपोजिट नीचे की तरफ डायरेक्शन आएगी, तो option A B C D तीनों में डायरेक्शन कहाँ है, नीचे की तरफ है। अब आप सिंबल को पहचानिए, ठीक है। इसमें ये जो हल्का सा कट है ये ऐसे ऐसे बना है, ये जो कट है वो ऐसे बना है। जब नीचे आप चले गए तो कट आपका क्या हो गया, उल्टा हो गया। अगर आपका एरो इस, इस डायरेक्शन में है तो अब आपका एरो जो है वो कुछ इस डायरेक्शन में आएगा, तो ए बी और डी में से ही आपका बनेगा। क्वेश्चन नंबर 18 का यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो रहेगा, क्योंकि ये लाइन पूरी जा रही है यहाँ तक, इस लास्ट लाइन तक जा रही है। ये देखिए बाहर निकल गई लाइन, ये भी बाहर निकल गई और ये तो पहुंची ही नहीं लाइन, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। तो कुछ इस तरीके से आपको क्वेश्चन जो थे वो सॉल्व करने थे। मैं थोड़ा सा फास्ट करता हूँ इसको। क्वेश्चन नंबर 19 का ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। डबल एरो को चेक करना था, एरो यहाँ पे नीचे की तरफ थे, यहाँ ऊपर कर दिए, यहाँ लेफ्ट साइड है तो यहाँ पे राइट साइड कर देंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी का जो है वो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहेगा। सर्कुलर में चार डब्बों में चीजें जो है वो डाली गई हैं, तो यहाँ पे चार बॉक्स बनाए गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर भी आपके चार ही इस, हाँ कुछ इस डायरेक्शन में, तो यहाँ पर भी क्रॉस डायरेक्शन में जो है वो आपके बॉक्सेस बनाए जाएंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बॉक्स इस तरीके का है, यहाँ पर भी बॉक्स इस तरीके का है, यहाँ पर बॉक्स क्रॉस में है, तो इसका मतलब यहाँ पर भी बॉक्स क्रॉस में ही आना चाहिए। यहाँ पे प्लस का सिंबल बन रहा है, यहाँ पे क्रॉस का सिंबल बन रहा है, इसलिए ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। पार्ट सिक्स की बात करते हैं, आप, आपको फिगर को कंप्लीट करना है, आपको फिगर को कंप्लीट करना था, तो ये फिगर आपकी किस तरीके से बनाई जाती। क्वेश्चन 21 को देखिए, इस लाइन और इस लाइन को मिला दीजिए, ये फिगर आपकी ये बन गई। ये देखिए, ये जो रेड कलर की मैंने फिगर बनाई, ये कौन सी फिगर मैच कर रही है, 21 का ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 का फिगर ए जो है वो आपकी मैच, क्वेश्चन नंबर 21, अ, 21, 21 नहीं, क्वेश्चन नंबर 21 का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। ये फिगर जो है वो इसकी मैच कर रही है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 है, 22 को आप फिल करेंगे तो 22 का ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर रहेगा। आपको इस पिक्चर को ऐसे बढ़ाना था और इस तरीके से आपको ड्रॉ करना था, तो ये आपकी ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 है, इसको आप फिल कीजिए। ये आपका जे की साइन में कुछ ऐसा बन रहा है, तो जे की आकृति में कौन सी चीज जो है वो बन रही है, 23, 23 में ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 है, इस पिक्चर को भी आप पूरा कीजिए, कुछ इस तरीके से बन रहा है।
तो देखिए कौन सी इमेज ये बन रही है, फिट करना आपको ये। हाँ, क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। हाँ बिल्कुल राइट आंसर यही है आपका। नेक्स्ट पार्ट सेवन में आपको मिरर इमेज बतानी थी। हाँ, मिरर इमेज बतानी है, यानी कि आपको उल्टा करके बताना था। इसका डायरेक्ट सबसे अच्छा मेथड होता है, इसको आप थोड़ा डार्क ड्रॉ कीजिए और बैक साइड में आप इसको चेक कर सकते हैं। तो ये तो आपको आना ही चाहिए। मैं डायरेक्ट इसके आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 25 का option number A right answer रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 का option number C right answer रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, अगर आपको मिरर इमेज का पता नहीं है तो यहाँ से आप लास्ट से उस चीज को ड्रॉ कीजिए। देखिए किस तरीके से आप ड्रॉ करेंगे। मैं एम को ड्रॉ करता हूँ, ऐसे, फिर ऐसे, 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 उसके बाद है ओ, उसके बाद ऊपर लाइन और टी, तो एम ओ टी बनेगा। Option number A right answer रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28 का ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पार्ट एट में 32 तो क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे गए हैं। एक पेपर को फोल्ड किया जाता है तो उसको जब ओपन करते हैं तो किस तरीके से वो आपका जो है वो खुलेगा, उसमें ये चीज़ है आपको जो है वो पूछी गई है। हाँ, अनफोल्ड पेपर के लिए तो आपने पहले इसको इस तरीके से फोल्ड किया, फिर जो चीज़ आ गई उसको इस तरीके से, फिर इसको इस तरीके से फोल्ड किया। जब आप इसको खोलेंगे तो किस तरीके की इमेज जो है वो आपकी बनेगी। ये जो आपका बॉक्स है ये चारों साइड में जो है वो आपका बॉक्स बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन नंबर ए जो है ये इसका राइट आंसर रहेगा। तो चारों डायरेक्शन में ये आपका बॉक्स जो है वो बनेगा। देखिए यहाँ पे बॉक्स है तो यहाँ पर भी बॉक्स बनेगा, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। सिर्फ ऑप्शन ए ही इसके साथ मैच कर रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी में देखिए एक ये जो है वो ट्रायंगल जैसी बनी है छोटी सी, तो इसका मतलब ट्रायंगल यहीं पे बनेगी, कॉर्नर में तो है नहीं, तो इसका मतलब ट्रायंगल यहाँ पे बनेगी, ठीक है, यहाँ पर बनेगी और यहाँ पे बनेगी। तो ये चीज बी और सी में जो है वो चीज मैच कर रही है, ठीक है। लेकिन जब आप इस ट्रायंगल को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो ये आपकी डाउन की तरफ बन रही है, लेकिन ऑप्शन सी में जो है इसकी डायरेक्शन कुछ और जैसी है, इसका मतलब ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31 है। 31 में जब आप इस चीज को फोल्ड करेंगे तो ऑप्शन ए इसका जो है वो राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, 32 का जो राइट आंसर है, दो डॉट यहाँ पे बनाए गए हैं, तो वैसे ही दो डॉट आपके यहाँ पे आएंगे, दो डॉट आपके यहाँ पे और दो डॉट आपके यहाँ पे। तो ये इस तरीके से इमेज बनेगी जो कि ऑप्शन नंबर सी है आपकी, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट पार्ट नाइन की बात करता हूं मैं। पार्ट नाइन में <clears throat> आपको इस पिक्चर को अरेंज करना है, फिल करना है आपको इसको, जो कट पेपर पीस लगाए गए हैं इसको आपने फिट करना है और कुछ किस तरीके से इमेज जो है ये बनेगी तो वो चीज़ जो थी वो आपको बतानी है। तो क्वेश्चन नंबर 33 का ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ पे इसका राइट आंसर रहेगा। आप इसको फिट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, ऐसे ऐसे, कुछ इस तरीके से आपकी ये जो है वो इमेज बनेगी। आपको बस इसको क्या करना है, इन पेपर्स को फिट करना, तो ऑप्शन डी जो है वो इसका मैच कर जाएगा। क्वेश्चन 33 का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 34 की बात करूं मैं, 34 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 35 का ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी की बात करूं, 30 का ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही आंसर यहां पर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पार्ट 10 में लास्ट 4 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के जो पूछे जाते हैं उसमें आपको बताना था कि कौन सी पिक्चर जो है वो आपकी मैच करती है। तो ए बी सी डी चार ऑप्शन दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 37 में ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर था। यहाँ पे कुछ एरो वाले क्वेश्चन आपके पास दिए गए थे। 38 का, 38 का ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 में कुछ इस तरीके से इमेज बनाई गई थी, तो जब आप इसको ओपन करते हैं तो ऑप्शन ए की तरह जो है ये इमेज आपकी बनेगी। ओपन करने का मतलब है कि आपको चेक करना है क्या इमेज वो इसमें है, इसमें डब्ल्यू दिया गया है, तो ये देखिए डब्ल्यू कहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे जो है वो डब्ल्यू आपका बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो डब्ल्यू बन रहा है, लेकिन एक के साथ दो डब्ल्यू बन रहे हैं, यहाँ पे तो डब्ल्यू बनने का कोई चांस है ही नहीं, ठीक है। यहाँ पर कुछ इस तरीके की इमेज ये बन रही है, ठीक है। तो डब्ल्यू कहाँ बन रहा है, सिर्फ ऑप्शन ए में। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 40, ये चीज कहाँ पे बन रही है, ये देखिए, ये इस तरीके सा बॉक्स और एक एरो, तो ये बन गया आपका बॉक्स और बॉक्स के ऊपर बन गया एक एरो, ठीक है। यहाँ पर भी बॉक्स बन रहा है, लेकिन ये जो ट्रायंगल वाला पोर्शन है यानी कि फिल वाला पोर्शन ये आपका लेफ्ट हैंड साइड में होना चाहिए, यहाँ पे ये वाली चीज इस डायरेक्शन में बन रही है राइट हैंड साइड, इसलिए ऑप्शन बी इसका गलत होगा, ऑप्शन ए इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। तो रीजनिंग के हमने 40 क्वेश्चन जो है वो आज डिस्कस किए। आई होप आपको क्लास अच्छी लगी। जल्दी से अपनी आंसर की जो है वो इस क्लास के साथ ज़रूर चेक करें और कैसी आपको क्लास लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्दी ही आपकी मैथ और इंग्लिश की भी आंसर की आपको अपलोड करवा दी जाएगी, तो वीडियो के साथ आप बने रहें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए Vijaypath Education Palampur को। जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।